ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਹੋਣਗੀਆਂ OLA ਤੇ UBER, High Court ਦਾ ਵੱਡਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜੇ OLA ਤੇ UBER ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਹੋਣਗੀਆਂ। High Court ਨੇ ਬਾਈ ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਦੋਨਾਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੂੰ ਰਾਹਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ OLA ਤੇ UBER। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਐਪ ਦੇ ਥਰੂ ਬੁੱਕ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਹਾਲੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ OLA ਤੇ UBER ਕੈਬਸ। ਦੋਵੇਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਚਾਰ ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਲਾਇਸੈਂਸ ਅਪਲਾਈ ਅਰਜ਼ੀ ਪੈਂਡਿੰਗ ਰਹਿਣ ਤੱਕ ਹੋਵੇਗੀ ਕਾਰਵਾਈ। ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ OLA ਤੇ UBER ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਦੋਵੇਂ ਕੈਬ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਕੰਮ ਰੋਕਣ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਸਨ ਆਦੇਸ਼। ਐਂਟਰੀ ਟੈਕਸ ਦਾ ਕਰੀਬ ਛੇ ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਬਕਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਡਰਾਈਵਰ ਐਂਟਰੀ ਟੈਕਸ ਪੇ ਕਰਨ, ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ। ਤੇ ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਬਕਾਇਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਦਿੰਨੇ ਆ ਤੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਟੈਕਸ ਜੋ ਕਿ ਛੇ ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਹੈ, ਇਹ ਕੰਪਨੀਆਂ ਹੀ ਭਰਨਗੀਆਂ। ਇਹ ਦੋਨੇ ਵਿਵਾਦ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀ। ਇਸੇ ਦੌਰਾਨ ਪਟੀਸ਼ਨ ਦਾਇਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤੇ High Court ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਨਵਾਂ ਫੈਸਲਾ ਆਇਆ ਹੈ। High Court ਨੇ ਬਾਈ ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ OLA ਤੇ UBER ਨੂੰ ਰਾਹਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਟਰਾਈ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ OLA ਤੇ UBER ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਹਾਲੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ OLA ਤੇ UBER। ਕੈਬ ਡਰਾਈਵਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਐਸਟੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਐਗਰੀਗੇਟਰ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦਾ ਸਮਝੌਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਟੈਕਸ ਦਾ ਪੈਸਾ ਵੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੂੰ ਚੁਕਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਇਸ ਵਿਚਾਲੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ OLA ਤੇ UBER ਨੂੰ ਕੰਮ ਰੋਕਣ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਸਨ, ਪਰ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ OLA ਤੇ UBER High Court ਦੀ ਪਟੀਸ਼ਨ ਦਾਖਲ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ High Court ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਆਇਆ ਤੇ ਹੁਣ OLA ਤੇ UBER ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਆਓ ਇਸ ਉੱਪਰ ਵੱਡੇ ਵਕੀਲ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ।
चंडीगढ़ में OLA और UBER, जी हां, आप मोबाइल पे दो मिनट में कैब बुक कर लेते हैं, लेकिन पिछले कुछ समय से इन दोनों कंपनियों के लाइसेंस को लेकर चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के साथ एक विवाद चल रहा है। विवाद सिर्फ लाइसेंस का है। चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का कहना है कि इनके लाइसेंस की अवधि है खत्म हो चुकी है, तो और ये मसला High Court में भी पहुंच गया है। हमारे साथ इस मसले पर बातचीत करने के लिए और पूरे विस्तार से जानकारी देने के लिए, एक क्लैरिटी के लिए चंडीगढ़ के senior standing counsel Anil Mehta ji मौजूद हैं, जो चंडीगढ़ का पक्ष रखते हैं High Court में। मेहता जी, मैं क्लैरिटी करूं कि OLA और UBER दो बड़ी कैब कंपनी है, प्रोवाइड कराती हैं जो चंडीगढ़, पंचकूला, मोहाली में। दोनों कंपनियां High Court में पहुंची हैं। पहला मैं जानना चाहूंगा कि UBER, UBER ने क्या कहा है High Court में, क्या उनकी एप्लीकेशन और कोर्ट में हुआ क्या है?
देखिए, OLA और UBER को आज से पहले 2017 के जो रूल्स थे वो एप्लीकेबल थे। 2017 के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2020 के अंदर गाइडलाइंस लेकर आए, जिनको चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने नवंबर 2022 में अडॉप्ट किया। उन गाइडलाइंस के तहत अंडर सेक्शन 93(1 of Motor Vehicle Act इनको नए फ्रेश लाइसेंसेस के लिए अप्लाई करना था। जो उनके पुराने लाइसेंस थे वो नवंबर 2000 4 नवंबर 2023 को एक्सपायर हो गए। तो एक्सपायर के बाद तो वो व्हीकल्स प्लाई नहीं कर सकते because illegally वो तो इलीगल प्लाइंग मानी जाएगी। तो नो डाउट इनकी एप्लीकेशंस हमारे यहाँ पेंडिंग है।
जी।
उन एप्लीकेशंस के अंदर there are certain compliances, section सात है, सेक्शन नौ है, वो कंप्लायंसेस इनको करनी है तब इनको लाइसेंस मिलेगा।
हम्म।
तो वो कंप्लायंसेस ये लोग नहीं कर रहे हैं, तो इनकी एप्लीकेशन पेंडिंग है।
जी।
तो दो पिटिशंस High Court में फाइल होती हैं। एक पिटिशन सबसे पहले OLA फाइल करती है, वो ये कहती है कि हमारी एप्लीकेशन यहाँ पर पेंडिंग है फॉर लाइसेंस। मीनवाइल एक दिसंबर 2023 को चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन OLA और UBER को एक, एक चिट्ठी भेजती है कि आप जो अपने व्हीकल्स चला रहे हैं वो आप इलीगली चला रहे हैं, विदाउट लाइसेंस चला रहे हैं, या तो आप उनको बंद कर दें अथवा हम आपको चलान करेंगे। तो उसका बेस बनाकर ये लोग High Court जाते हैं OLA, और सिंगल बेंच में ये मैटर लगता है जिसमें हम स्टेटमेंट देते हैं कि नो डाउट इनकी एप्लीकेशंस हमारे यहाँ पेंडिंग है और 10 दिन में हम उसके ऊपर ऑर्डर कर देंगे। तो कोर्ट का इसमें व्यू था कि जब तक इनकी एप्लीकेशंस पेंडिंग है और आप उसके ऊपर कोई फैसला नहीं लेते हैं तो कोई भी कोर्सिव एक्शन, कोई भी कोर्सिव स्टेप ना लिया जाए।
ये OLA वाले में, OLA वाले,
ये OLA वाले में था और केस को डिस्पोज ऑफ कर दिया।
ये OLA की पिटीशन डिस्पोज ऑफ हो चुकी है।
डिस्पोज ऑफ हो
आपने OLA वाली पिटीशन में दस दिन में जवाब दाखिल करना,
दस दिन में हमने जवाब दाखिल नहीं करना, दस दिन में हमने उनकी एप्लीकेशन डिसाइड करनी है for licence, either yes और नो, इधर येस और नो
डिसाइड करनी एप्लीकेशन के फॉर लाइसेंस, यस और नो। तो ये बहुत क्लैरिटी है कि OLA की एप्लीकेशन पर या पिटीशन पर आपने दस दिन के अंदर उनके लाइसेंस के फैसले पर डिसाइड करना है कि लाइसेंस देना है या नहीं, और ये पिटीशन डिस्पोज ऑफ हो चुकी है।
या नहीं,
अब बात करते हैं UBER की।
डिस्पोज ऑफ हो चुकी। इसके बाद सेम ही लेटर को बेस बनाकर एक दिसंबर 2023 को बेस बनाकर UBER भी High Court में जाता है। वो कहता है कि जो ये गाइडलाइंस हैं, सिंस इनको एज अ रूल्स अडॉप्ट नहीं किया गया तो इन गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया जा सकता। तो उन्होंने बेसिकली गाइडलाइंस को चैलेंज किया है। दूसरा उन्होंने ये कहा है कि जब तक हमारे आप लाइसेंस के ऊपर फैसला नहीं लेते आप हमें चलान नहीं कर सकते। तो कोर्ट ने उसमें 22 दिसंबर डेट तय की है और हमें उसमें जवाब दाखिल करने के लिए कहा गया है और तब तक हम उनको चलान नहीं करेंगे, ये ऑर्डर कोर्ट ने पास किया है।
यानी कि UBER की अगर एप्लीकेशन देखें तो दो चीजें उसमें है कि उन्होंने गाइडलाइंस को चैलेंज किया है जो 2017 में सेंट्रल गवर्नमेंट की थी, दूसरा आपका जो 17 की
2017 की जो गाइडलाइंस थी वो जा चुकी हैं। अब 2020 में गवर्नमेंट की गाइडलाइंस आई हैं नहीं, जिनको हमने नवंबर 2022 में चंडीगढ़ सरकार ने अडॉप्ट किया।
अडॉप्ट किया है, तो गाइडलाइंस को भी चैलेंज किया है, ऑनलाइन चैलेंज, तो उसमें आपको 22 तारीख को जवाब देना है।
हाँ, गाइडलाइंस आर अंडर चैलेंज. हाँ जी, 22 तारीख को
और अभी भी हम देख रहे हैं कि UBER चल रही है। जब आपका पहले एडमिनिस्ट्रेशन का नोटिस गया था तब भी UBER चल रही थी, तो क्या कोई चलान हुए या कोई ऐसा डेटा है?
नहीं, अब फिलहाल मेरे पास तो कोई ऐसा डेटा नहीं होगा, लेकिन जब से High Court के ऑर्डर्स आए हैं तो हम उसको चलान नहीं कर रहे हैं या ना ही कर सकते हैं।
नहीं कर सकते।
जी, 22 के बाद स्थिति क्लियर होगी कि उनको लाइसेंस मिलता है या नहीं मिलता है, वो तब देखा जाएगा।
तो 22 के बाद स्थिति क्लियर हो। बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो ये थे senior standing counsel advocate Anil Mehta और पूरी क्लैरिटी की कि OLA की जो पिटीशन थी वो डिस्पोज ऑफ हो चुकी है और अब UBER की जो एप्लीकेशन है उस पर जो है 22 तारीख की डेट है और तब तक कोई चलान नहीं होगा। तो दो एप्लीकेशन थी, दोनों बड़ी कंपनियां हैं जिससे जो कैब प्रोवाइड करती हैं ट्राई सिटी में, और इन दोनों में से जो OLA OLA है उसकी डिस्पोज ऑफ हो चुकी है कि 10 दिन में आप इसको लीजिए और 22 तारीख को फैसला होगा कि लाइसेंस देना है या नहीं देना है। UBER ने गाइडलाइंस भी जो हैं वो भी चैलेंज की हुई हैं। अब देखना होगा 22 तारीख को क्या फैसला आता है। वीडियो जर्नलिस्ट विनोद के साथ उमेश शर्मा, News18 चंडीगढ़।